आज मैं आपके लिए लेकर के आई हूँ प्याज के बहुत ही टेस्टी paratha, एकदम नरम नरम। इन्हें आप मॉर्निंग ब्रेकफास्ट में भी बना सकते हैं या दोपहर या शाम को भी बना सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो प्याज के paratha बनाने के लिए सबसे पहले एक बर्तन में या परात में हम डालेंगे गेहूँ का आटा। तो जितनी क्वांटिटी में आप paratha बनाना चाहते हैं उतना आटा आप ले सकते हैं। साथ में इसमें हम डालेंगे आधा चम्मच जीरा। अगर आप अजवाइन पसंद करते हैं तो अजवाइन को क्रश करके भी डाल सकते हैं। अब हम इसमें डालेंगे ढेर सारा हरा धनिया। धनिया को हमने बारीक काट लिया है। साथ में हम डालेंगे बारीक कटा हुआ अदरक और हरी मिर्च। आप चाहे तो अदरक को ग्रेट करके भी डाल सकते हैं। अब इसमें जाएगा ढेर सारा बारीक कटा हुआ प्याज, क्योंकि हम प्याज के paratha बनाने वाले हैं तो प्याज की क्वांटिटी आपको ज़्यादा रखनी है। तो मैंने यहाँ पर तीन बड़े साइज़ के प्याज लिए थे, जिस जिसको बिल्कुल फाइनली काट लिया है। अब इसमें जाएगा स्वादानुसार नमक। साथ में हम यहाँ पर डालेंगे करी पत्ता। तो यहाँ पर मैं सूखे हुए करी पत्ता का यूज़ कर रही हूँ, इसलिए इनको क्रश करके डालूँगी। अगर आप फ्रेश लीफ का यूज़ कर रहे हैं तो इनको बारीक काट करके डालिएगा। साथ में डालेंगे आधा चम्मच कसूरी मेथी, इससे बहुत बढ़िया खुशबू आने लगती है पराठों में और टेस्ट भी काफ़ी अच्छा आता है। सभी चीज़ों को हम मिक्स कर लेते हैं। अभी हम इसमें एक चीज़ और डालेंगे, वो है तेल मोइन के लिए। तो यहाँ पर मैं दो छोटी चम्मच के करीब सरसों का तेल का इस्तेमाल कर रही हूँ। आप रिफाइंड ऑयल का यूज़ भी कर सकते हैं। इससे जो पराठे हैं उनमें मॉइस्चर बना रहता है और काफ़ी नरम नरम बनते हैं। सभी चीज़ों को हम मिक्स कर लेते हैं और इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके इसका हल्का सा सख्त आटा लगाएँगे। तो paratha हो या पूड़ी, इसका आटा आपको नरम नहीं गूंथना होता है, हल्का सा सख्त गूंथना होता है। तो इससे पराठे काफ़ी अच्छे बेलते बन जाते हैं और उनका जो टेक्सचर है पराठे का काफ़ी सॉफ्टनेस रहती है। तो आप देख सकते हैं हमने आटा को काफ़ी अच्छे से गूँथ लिया है और ये देखिए हल्का सा हमने इसका सख्त आटा लगाया है। अब हम यहाँ पर एक चकला ले लेंगे और चकले में हम आधे आटा को ले करके इसको अच्छे से मसलेंगे और इसकी लोइयाँ काट लेंगे और आधा आटा को हम बाद में अलग लोइयाँ कट करेंगे। तो इस तरह से हम इसकी लोइयाँ काट लेते हैं। एक लोई हम लेंगे और इसको हम थोड़ा सा रोल करेंगे और फिर हम इसमें परथन लगाएँगे। परथन लगाने के बाद हम बेलन की मदद से इसको गोल शेप में बेल लेंगे। तो हम इसको पतला बेलेंगे और एक तरीके से मैं अभी और paratha बना करके दिखाऊँगी, वो भी काफ़ी अच्छा लगता है और उस तरीके से बनाने से पराठे जो है और भी ज़्यादा सॉफ्ट हो जाते हैं। तो लीजिए हमने इसको एकदम पतला पतला बेल लिया है, इसको हम साइड में रख लेते हैं और अब हम एक और paratha बेल करके आपको दिखाते हैं। तो फिर से हम एक लोई लेंगे, उसमें परथन लगाएँगे और इस बारी हम ट्रायंगल शेप में paratha बेलने वाले हैं। तो सबसे पहले तो हम इसके पूड़ी के शेप जितना बेलेंगे और यहाँ पर मैंने देसी घी लिया है। देसी घी से हम इसकी परत बनाएँगे। थोड़ा सा घी हम लगा देंगे, इसको एक बार हम फोल्ड करेंगे, फिर से हल्का सा घी लगाएँगे। आप यहाँ पर भी चाहे तो तेल का यूज़ कर सकते हैं, लेकिन अंदर थोड़ा सा घी लगाने से इसकी खुशबू और टेस्ट काफ़ी अच्छा आता है। फिर से हम एक बारी परथन लगाएँगे और अब हम इसको एक बारी फिर से बेल देंगे। तो इससे हमारा ट्रायंगल शेप का परत वाला paratha बन करके तैयार होगा, जो कि काफ़ी ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो आपको जो जैसी भी इच्छा हो आप वैसे बना सकते हैं।
तो मैं बच्चों के लिए स्पेशली इस तरह से परतें बना करके paratha बनाती हूँ, उनको काफ़ी अच्छा लगता है। तो लीजिए हमने paratha को बेल लिया है, इसी तरह से हम एक और paratha बेल करके तैयार कर लेंगे। तो चलिए अब हम चलते हैं गैस की तरफ इनको सेकने के प्रोसेस में। यहाँ पर मैंने नॉन स्टिक तवा लिया है, आप यहाँ पर लोहे के तवे का यूज़ भी कर सकते हैं। अगर आपको पराठे क्रिस्पी नहीं, हल्के नरम नरम चाहिए तो आप नॉन स्टिक तवे का इस्तेमाल करें। अगर आपको क्रिस्पी पराठे खाना पसंद है तो आप लोहे के तवे का इस्तेमाल करिए। पराठे को नीचे की तरफ हल्का सा सिकने देंगे, फिर हम इसको पलट लेंगे। अब हम इसमें तेल लगाएंगे। तेल को हम अच्छे से फैला देते हैं और फिर हम इनको एक बारी पलट लेंगे। पलटने के बाद दूसरी साइड भी हम हल्का सा तेल लगा लेते हैं। आप यहाँ पर तेल की जगह बटर या देसी घी का यूज़ भी कर सकते हैं। तो चलिए इसको हम पलटते हुए दोनों तरफ अच्छे से सुनहरा होने तक सेक लेते हैं। तो जब आप paratha सेकें तो फ्लेम को मीडियम रखिएगा, इससे काफ़ी नरम पराठे बनते हैं। अगर आप हाई फ्लेम पर सेकती हैं तो पराठे थोड़ा सा क्रिस्पी हो जाते हैं। तो लीजिए pyaj Ka paratha हमारा बन करके तैयार है। सेम हम इसी तरह से अपना ट्रायंगल शेप वाला paratha भी सेक करके तैयार कर लेते हैं। तो लीजिए तैयार है हमारे प्याज के गर्मा गर्म पराठे। बहुत ही स्वादिष्ट लगते हैं, अगर आप इस तरीके से बनाएंगे तो खाते ही रह जाएंगे। तो इन प्याज के पराठों को मैं सर्व कर रही हूँ कैथा की चटनी के साथ। आप इन्हें अमरूद की या कोई भी अदर हरी चटनी के साथ एंजॉय कर सकते हैं या फिर टोमेटो केचप या चाय के साथ भी खा सकते हैं। तो आप देख सकते हैं कितने नरम नरम पराठे बने हैं। इन्हें आप दिन भर भी रखे रहने देंगे तो इसी तरह से नरम नरम रहेंगे, बहुत ही टेस्टी लगते हैं, बच्चों को भी बहुत पसंद आएंगे। तो आप भी उन्हें ज़रूर बना करके खिलाएँ। तो ये रहा हमारा परत वाला paratha. तो मैं आपको तोड़ करके दिखाती हूँ कि इसमें किस तरह से परतें आई हुई हैं। ये देखिए, तो आप भी ज़रूर ट्राई करें। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। फिर मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।